रोल में ढलने के लिए अपनी जान से खेल गए थे ये 10 बॉलिवुड स्टार्स पूरी तरह से तूट चुकी थी और इस सीन के बाद वे एक घर चली गई थी फिल्म रमन रगव में एक्टर नवाजुद्दीन की एक्टिंग काबिले तारीफ है नवाज ने फिल्म में एक सीरियल किलर का किरदार निभाया था नवाज ने इस फिल्म में अपने रोल से लोगों की रूह कम पादी थी फिल्म बदलापूर में अपनी पत्नी और बच्चे का बद्दा लेने के लिए वरुन दवन ने बहुत ही खतरनाक रोल ले लिया था और वे इस रोल में बहुत सटीक एक्टिंग कर रहे थे फिल्म में अपनी बीवी बच्चे के का तिल का खून करने के लिए वरुन पागल हो जाते हैं फिल्म एने च दस बहुत मार में कीसम की फिल्म है अनुशका ने बताया कि इस फिल्म में छेर छाड़ वाले सीन को लेकर वेह बहुत तनाव ग्रस्त हो चुकी थी फिल्म मेरी कौम में प्रियंका चोपडा ने अपने मस्कुलर लोग के लिए बहुत मेहनत की इसके लिए प्रियंका ने दिन रात कड़ी मेहनत की यहां तक कि उन्होंने अपनी डाइट भी एक खिलाड़ी की तरह लेनी पड़ी मनोज वाचपई बॉलिवुड के मनझे हुए कलाकार है फिल्म अलीगर में अपने रोल में ढलने के लिए मनोज ने जरूरत से ज्यादा मेहनत की फिल्म भाग मिलखा भाग एक पर फरहान अक्तर के फिल्मी करियर के लिए मिलका पत्थर साबित हुई है फिल्म में फ्लाइंग किंग मिलका का असलुक लेने के लिए फरहान ने मैदान पर जम कर पसीना बहाया फिल्म ने बॉक्स आफिस पर कमाई के जंडे गाड़े फिल्म दंगल तो सबने देखी ही होगी आमिर खान अपनी हर फिल्म में अलग-अलग अंदाज में नज़र आते हैं ऐसे में बात करें हैं उनकी फिल्म दंगल की तो इस फिल्म के लिए आमिर खान ने अपना वज़न तादाद से ज़्यादा बढ़ा है जो की रोल के हिसाब से फिट बैठाना था और फिल्म इतनी हिट हुई कि चीन में भी इस फिल्म ने खूब कमाई की बोलेवुड के नए सुपरस्टार एक्टर रनवीर सिंगाज किसी की पहचान के मोहताज नहीं है उन्होंने अपने आठ साल के फिल्मी करियर में एक से एक हिट फिल्म दी है और लोगों ने भी उनकी एक्टिंग को खूब सा रहा है अगर बात करें उनकी फिल्म पदमावत की तो रनवीर ने इस फिल्म में अपने रोल में ढलने के लिए पूरी जान जोंक डाली आखिर में बात करेंगे फिल्म सर्बाजीत की फिल्म में एक्टर रंडीप हुडडा ने सर्बाजीत का बहुत ही बेहतरीन रोल अदा किया जेल में रहने के दोरान जो हालत सर्बाजीत की हुई थी वही हालत रंडीप हुडडा को खुद की करनी पड़ी फिल्म और फोटो में आप साफ साफ देख सकते हैं इस रोल में आने के लिए 28 दिन में उन्होंने अपना 18 किलो वजन घटाया था